Hello Dosto, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो आपका फ़ोन है, आपका फ़ोन में कभी-कभी update देना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप आपके फ़ोन को update नहीं दोगे तो आपका फ़ोन स्लो होगा, हैंग होगा और फिर आपका जो फ़ोन है अच्छे से वर्क नहीं करेगा। तो इसीलिए बहुत लोगों को आपका फ़ोन, जो अपने फ़ोन है, फ़ोन को update करना नहीं आता है। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन को कैसे update कर सकते हो। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। उसके साथ साथ जो वीडियो देख रहे हो कमेंट बॉक्स आएगा, इसी कमेंट बॉक्स में दोस्तों एक कमेंट कर देना है आपको। यहाँ पे आ, mobile update, mobile update ये एक कमेंट कर देना है। ओके, जैसे ये कमेंट कर दो, कमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपका फ़ोन को update करने के लिए जो आपका फ़ोन का सेटिंग है, सेटिंग पे चले जाना है। और अगर आपका फ़ोन में कोई भी update आएगा, ऊपर से क्लिक करोगे तो इस तरफ से update are available दिखाएगा। तो आपको करना क्या होगा, हर एंड्रॉयड फ़ोन में अबाउट फ़ोन का एक सेटिंग मिलता है, इसी अबाउट फ़ोन में जाना है। जाने के बाद देखना है अबाउट फ़ोन में यहाँ पे आ, थोड़ा आ, यहाँ पे देख रहे हो M I U I version, जो कि ये मेरा Xiaomi MI का फ़ोन है, तो आपका शायद oppo होगा तो यहाँ पे रहेगा। तो इसी version वाला जो ऑप्शन है ये update लिखा रहेगा, इसमें आपको क्लिक कर देना होगा। इसमें क्लिक कर देने के बाद देख आपको डाउनलोड आएगा, पहले आपको डाउनलोड कर लेना होगा। जैसे कि update आया है, कितना एमबी का आया है देख सकते हो, जो कि 314 एमबी का है ये update आया है। तो आपके पास पहले ये ध्यान से ध्यान में रखना है आपका एमबी है कि नहीं। अगर एमबी है तो update दे दो, डाउनलोड एंड update कर दो। जैसे डाउनलोड पे क्लिक कर दोगे, डाउनलोड पे क्लिक कर देने के बाद देखो आपका जितना भी ये 314 एमबी या तो जितना भी एमबी का update आएगा तो तुरंत ही डाउनलोड हो डाउनलोड होना रहेगा। जैसे कि ये मेरा डाउनलोडिंग दिखा रहा है, अभी देख सकते हो। ओके, उसके बाद 100% तक डाउनलोड हो जाएगा। 100% तक डाउनलोड हो जाने के बाद अपडेटिंग दिखाएगा। ये जो देख रहे हो अपडेटिंग 1% अभी मेरा दिखा रहा है, ये पूरा 100% तक अपडेटिंग दिखाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से धीरे धीरे update होगा आपका। जैसे कि अभी 34% हो चुके हैं, तो ये पूरी तरफ से 100% तक होने देना है। दोस्तों अभी पूरा update हो जाने के बाद उसके बाद साइन दिखाएगा, जो कि आपको तीन तीन प्रोसेस से होगा। पहले होगा डाउनलोड, उसके बाद update होगा 100%, उसके बाद साइन दिखाएगा जो कि 100% होगा, उसके बाद update आएगा, उसके बाद रिबूट आएगा, रिबूट कर लेना है। ठीक है, तो उसके बाद जैसे ये फुल update हो जाएगा, साइन हो जाएगा, उसके बाद अबाउट update पे जाके update पे क्लिक करो। उसके बाद देखो पूरा डाउनलोड हो जाने के बाद पूरा ऊपर से दिखाएगा कि यहाँ पे डाउनलोड हो चुके हैं। उसके बाद रिबूट नाउ आएगा, तो आपको रिबूट नाउ पे क्लिक कर देना होगा। और आपका फ़ोन में जैसे रिबूट नाउ पे क्लिक करोगे तो आपका फ़ोन एक बार स्विच ऑफ हो जाएगा, मतलब कि आपका फ़ोन स्विच ऑफ होके अपने आप ऑन हो जाएगा और आपके फ़ोन को आप इसी तरह से update कर सकते हो। और update करने के बाद जो भी नया update फ़ोन में आते हैं तो आपका फ़ोन यूज़ करने में और भी मज़ा आने वाला है। तो इस तरह से फिर से दोबारा ऑन हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से आप अपने फ़ोन को update कर सकते हो।